madhya pradesh में पटवारी भर्ती परीक्षा दो हज़ार तेईस एक बार फिर से शक के दायरे में है। पटवारी भर्ती परीक्षा में हुए कथित घोटाले की जांच रिपोर्ट का इंतजार सिर्फ उम्मीदवारों को ही नहीं बल्कि madhya pradesh की आम जनता को भी है। लेकिन अब यह रिपोर्ट शायद हमें देखने को नहीं मिलेगी। भोपाल स्थित वल्लभ भवन में भ्रष्टाचार के पाप को छुपाने के लिए लगी आग में सबसे संवेदनशील मानी जाने वाली पटवारी जांच रिपोर्ट जलकर खाक हो गई है। इसका खुलासा द सूत्र ने किया है। vallabh bhavan में यह आग नौ मार्च को लगी थी। पटवारी जांच रिपोर्ट सबमिट होने के बाद इसकी सच्चाई जानने के लिए सूचना के अधिकार के तहत जानकारी मांगी गई थी, लेकिन तीस दिन की समय सीमा बीत जाने के बाद भी पुख्ता जानकारी उपलब्ध नहीं करवाई गई। आर टी आई लगाने के बाद नौ मार्च को लगी आग का हवाला देते हुए कहा गया कि मौखिक तौर पर यानी फोन पर जानकारी देना संभव नहीं है। पूरी बातचीत से इस बात के संकेत मिलते हैं कि पटवारी भर्ती परीक्षा की जांच रिपोर्ट की हार्ड कॉपी जल चुकी है। उम्मीदवार और आर टी आई लगाने वाले व्यक्ति ने जब रिपोर्ट की जानकारी के लिए P S Manish Rastogi G A D के दफ्तर के फोन नंबर शून्य सात पाँच पाँच दो सात शून्य आठ एक आठ शून्य पर संपर्क किया तो अमर सिंह रावत ने फोन उठाकर जानकारी दी। फोन पर उम्मीदवार ने पूछा, पटवारी जांच रिपोर्ट के लिए आर टी आई में आवेदन लगाया था, तीस दिन बीत चुके हैं। जवाब आया कि आग की घटना हो गई थी जिसमें उनका विंग पूरी तरह से जल गया है, दस्तावेज भी जल गए हैं, पानी भी डाला गया, कंप्यूटर सिस्टम, टेलीफोन सभी बंद पड़े हुए हैं। अभी तो इसमें देरी ही होगी, कोई कुछ नहीं कर सकता है। उम्मीदवार ने जब आगे पूछा कि रिपोर्ट भी जल गई है क्या, आपको बताएं कि उम्मीदवार ने यह सवाल तीन बार पूछा। जवाब में बाबू ने कहा कि हाँ, जो जानकारी चाहिए वह काम अभी शुरू भी नहीं हुआ है, हार्ड कॉपी जल गई है, सॉफ्ट कॉपी है लेकिन ऐसे ही नहीं दे सकते हैं, वह देने के लिए अलग प्रक्रिया होती है, वह पूरी होने के बाद ही सॉफ्ट कॉपी दी जा सकेगी। उम्मीदवार ने आगे पूछा कि आर टी आई के तहत जानकारी देने की समय सीमा एक महीने की होती है, सॉफ्ट कॉपी है वो तो नहीं जली। अधिकारी ने आखिरी उत्तर दिया, आग लग जाए तो इसमें कोई क्या करेगा, ऐसे ही थोड़ी सॉफ्ट कॉपी दे देंगे, वहां कोई काम नहीं हो रहा है, ना ही वहां कंप्यूटर चल रहे हैं। गुरुवार यानी इक्कीस मार्च दो हज़ार चौबीस की सुबह दोबारा बात कर आवेदन लगाने को कहा। वहीं madhya pradesh के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने पटवारी जांच रिपोर्ट का खुलासा करने को लेकर हुए आंदोलन के दौरान एक इंटरव्यू में कहा था कि जो चाहे रिपोर्ट ले सकता है, अब सरकार घर घर रिपोर्ट देने नहीं जाएगी। लेकिन मजे की बात यह है कि रिपोर्ट सूचना के अधिकार में भी नहीं दी जा रही है। हैरानी की बात यह है कि आग लगने वाली घटना नौ मार्च को हुई, आवेदन लगाने की प्रक्रिया नौ से दस फरवरी को हुई। ऐसे में सवाल उठता है कि सूचना के अधिकार के तहत तय समय सीमा में जानकारी क्यों उपलब्ध नहीं करवाई गई। आर टी आई लगाने वाले को इस संबंध में किसी भी तरह की सूचना भी क्यों नहीं दी गई।
जब याचिकाकर्ता ने खुद बीस मार्च को पी एस मनीष रस्तोगी से फोन पर संपर्क करना चाहा तो विभाग की तरफ से कोई पुख्ता जानकारी नहीं दी गई। इसके अलावा पटवारी जांच रिपोर्ट देंगे या नहीं और देंगे तो कब देंगे, यह भी स्पष्ट नहीं हुआ। बता दें कि madhya pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने जुलाई दो हज़ार तेईस में पटवारी भर्ती परीक्षा में जांच करने के लिए हाई कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस राजेंद्र वर्मा को जांच सौंपी थी। रिपोर्ट तीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को सबमिट हुई और इकतीस जनवरी की सुबह रिपोर्ट का खुलासा कर दिया गया। पटवारी भर्ती परीक्षा को क्लीन चिट भी मिल गई। हालांकि चौहत्तर पन्ने की इस रिपोर्ट में पूरी जांच क्या है यह अभी तक सामने नहीं आई है। जांच कैसे हुई, जांच रिपोर्ट को सामने लाने के लिए नेशनल एजुकेटेड यूथ यूनियन के साथ कई उम्मीदवार लगातार भोपाल और इंदौर सहित सभी जिलों में आंदोलन कर चुके हैं, लेकिन जांच रिपोर्ट को सार्वजनिक नहीं किया गया है। पटवारी भर्ती परीक्षा की गुत्थी दिन ब दिन उलझती जा रही है। पहले कथित घोटाला, फिर नौकरी देते समय शॉर्ट वेटिंग लिस्ट और अब ये जांच रिपोर्ट की फाइल में आग की आंच और सॉफ्ट कॉपी देने की प्रक्रिया भी पूरी नहीं हुई है। अब देखना होगा कि चयनित पटवारियों पर इसका क्या असर पड़ता है।